नमस्कार दोस्तों, एक प्यारी सी गुड मॉर्निंग के साथ स्वागत है आपका अपने पसंदीदा channel GK by Pardeep sir. दिन की शुरुआत और हमारे आज की जो यूट्यूब चैनल की शुरुआत एक करेंगे सबसे महत्वपूर्ण जो क्लास रहती है, most important related to current affair. और हमारी क्लास की शुरुआत और दिन की शुरुआत जो रहेगी वही हमारी क्लास का जो नियम रहता है, रूल रहता है दोस्तों, एक बेहतरीन से विचार के साथ। तो देखिए दोस्तों क्या है, निंदा से घबराकर अपने लक्ष्य को ना छोड़ो, क्योंकि लक्ष्य मिलते ही निंदा करने वालों की राय बदल जाती है। दोस्तों आपने अपनी रियल लाइफ में भी देखा होगा कि सिर्फ एक गवर्नमेंट जॉब है ना, सिर्फ एक जो अगर गवर्नमेंट जॉब का नेम है कोई भी, वो क्या है आपकी लाइफ बदल देता है। एक भी एग्ज़ाम क्लियर में, अगर एक भी एग्ज़ाम की लिस्ट में आपका नेम है वो आपकी लाइफ बदल देता है। एक्सपीरियंस से बता रही हूँ दोस्तों, अगर आपका एक भी एग्ज़ाम क्लियर होगा तो उसी दिन अगर आपके रिलेटिव्स की बात करें, पेरेंट्स की बात करें, अपने आसपास के अगर एनवायरनमेंट की बात करें, खुद ब खुद आपको चेंज नज़र आएगा। जो लोग कभी कहते थे, आपकी निंदा करते थे दोस्तों कि नहीं, मतलब आपको मे भी हो सकता है कई कई बार क्या लगता है कि हमें टाइम लग जाता है, उसमें क्या होता है कि आसपास वाले हमारे माइंड पर इतना प्रेशर कर देते हैं कि वो सबसे पहले ही आते हैं कि क्या हुआ, क्यों नहीं हुआ। लेकिन दोस्तों जिस दिन आपका वो लक्ष्य आपको मिल जाता है ना दोस्तों, उसी दिन क्या है वो भी आप ही से राय लेने आते हैं। उनकी राय तो बदले ही बदलेगी, वो भी आपसे सलाह मशवरा करने आते हैं कि हम आगे क्या करें। मगर दोस्तों सिर्फ अगर दूरी जो रहती है ना, वो सिर्फ एक एग्जाम के क्रैक होने की, एक एग्जाम लिस्ट में आपके नाम आने की रहती है। ओके दोस्तों, वो कामयाबी एग्जाम की ही नहीं बात करेंगे, वो कोई भी कामयाबी हो, सिर्फ एक कामयाबी का कदम ही आपको क्या है पूरा जो हमारा आसपास का वातावरण है, लोगों की राय बदल देता है। ओके सो आप लोगों की एक बार क्या करें, निंदा छोड़ दें, उनको भूल जाइए। मैं तो सिर्फ इतना कहूंगी कि जो लोग आपको डीमोटिवेट करते हैं ना दोस्तों, उनसे दूर रहो, उनसे दूरी बना लो, क्योंकि जिस दिन आप कामयाब हो गए ना दोस्तों, वो अपने आप अपने पास आ जाएंगे, कोई कहीं नहीं जाएगा, यहीं रहता है, सिर्फ दूरी रहती है तो सिर्फ एक कामयाबी की। ओके सो अब हम बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं हमारी क्लास। क्लास की समरी देखिएगा दोस्तों, सबसे पहले क्या कुछ रहेगा क्लास में। मोटिवेशनल कोट जो हमने विचार पढ़ लिया है, उसके बाद डाउट सेशन रहेगा, उसके बाद होमवर्क क्वेश्चन जो एक क्वेश्चन दिया था आपको वो, उसके बाद MCQs form में क्वेश्चन देखेंगे हम, उसके बाद आज की current affair. ओके, यही हमारी क्लास का पैटर्न रहेगा। अब हम मूव करते हैं दोस्तों सबसे पहले हमारे डाउट सेशन की तरफ। बच्चों का डाउट बहुत आ रहा है। सबसे पहले तो एक क्लियर कर देती हूँ, मैं भी कई बार नए बच्चे जुड़ते हैं तो उन्हें क्लियर नहीं होता, जो पुराने बच्चे डेली जुड़ रहे हैं उन्हें तो ये डाउट बहुत अच्छे से क्लियर है, बट काम है हमारा, हम आपका हर एक डाउट क्लियर करना। सबसे पहले वही डाउट क्लियर कर देते हैं, फिर कुछ नया सीखेंगे, पुराना क्लियर करते हैं। सबसे ज़्यादा जो दिक्कत आ रही है बच्चों को वो आ रही है सोलर इंस्टॉलेशन, जो सोलर रूफटॉप इंस्टॉलेशन में बच्चों का आ रहा है ना, इसमें डाउट बहुत आ रहा है। इसमें बच्चे कह रहे हैं कि मैम गुजरात ने टॉप किया है, ये सबसे ज़्यादा बच्चों का क्या रहा है, डाउट रहा है। तो बच्चों यहाँ से एक छोटी सी बात मैं क्लियर कर देती हूँ कि जो सोलर रूफटॉप इंस्टॉलेशन की बात करें ना, इसमें दो अलग अलग ऐसे इंडेक्स आए थे, दो ऐसी लिस्ट आई थी जिसमें दो अलग अलग राज्य ने टॉप किया है। एक में तो किया है कर्नाटका ने, और दूसरे में किया है गुजरात में। अब बच्चों का डाउट रहता है, ऑलमोस्ट बच्चों को गुजरात का पता है, कर्नाटका का नहीं। तो बच्चों यहाँ से क्लियर कर देती हूँ कि सोलर रूफटॉप इंस्टॉलेशन है उसमें दो आए थे, सरल का एक तो इंडेक्स का आया था जो किसने दिया था, आपके क्रिसिल ने दिया था, इसकी रिपोर्ट आई थी। इसमें तो क्या किया था बच्चों, कर्नाटका ने टॉप किया है, ओके। और अगर दूसरा बात करें domestic solar roof top installation की, डोमेस्टिक ओके घरेलू की बात करें, उसमें अगर रूफटॉप सोलर रूफटॉप इंस्टॉलेशन की बात करें उसमें किया है गुजरात में। यहाँ पर बच्चों का बहुत कंफ्यूजन रहता है, बच्चों का ऑलमोस्ट गलत होगा अगर किसी ने इसका क्लियर नहीं है तो, क्योंकि अब भी बच्चों का पढ़ाने के बाद भी बहुत बच्चे पजल रह रहे हैं। तो सिर्फ इतना सा याद रखें, सोलर रूफटॉप इंस्टॉलेशन में गुजरात ने किया है डोमेस्टिक सोलर रूफटॉप इंस्टॉलेशन में टॉप, और अगर बात करें कर्नाटका की तो उसने किया है सरल इंडेक्स में टॉप। ओके, इतनी चीज आपको यहाँ से क्या करनी है, याद रखनी है। छोटा सा चीज है, सिर्फ आपको क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करके चलना है। ओके बच्चों, याद रहेगा अब आपको। अब देख लेते हैं जो नए बच्चे जुड़ रहे हैं उनका I hope ये डाउट यहाँ से क्लियर होगा, पुराने बच्चों का तो हो ही चुका होगा। अब ऑलमोस्ट अब सिर्फ यही एक मेन डाउट रह रहा था बच्चों का। अब हम देख लेते हैं जो हमारी नेक्स्ट क्या, सबसे पहले तो वही हम देखेंगे जो current affairs, मैंने कल current affairs की वीडियो में जो आपसे क्वेश्चन पूछा था, सबसे पहले तो सोनिया चौहान, प्रीति दलाल और अवधेश प्रताप, ये तीनों बच्चों ने बहुत बेहतरीन आंसर किया, congratulation Awadhesh, Sonia and Preeti Dalal. Okay, अब हम देख लेते हैं कि क्वेश्चन क्या था। देखिएगा दोस्तों, DICGS, अगर इसकी बात करें deposit insurance and credit guarantee corporation. Okay, थोड़ा सा मैं आपको बता देती हूँ कि ये चीज़ क्या है। अगर हम ये बाद में देखेंगे, सबसे पहले ऐसे ही समझिएगा। DICGC की अगर हम बात करते हैं दोस्तों तो ये क्या है, एक RBI की सब्सिडरी है, फुली ओन्ड सब्सिडरी कह सकते हैं। टोटल RBI की कितनी है, 4 सब्सिडरी है, जिसमें से एक हमने पढ़ ली थी रैबिट, और ये हम दूसरी पढ़ रहे हैं DICGC। Okay, इतनी चीज देखिएगा। अब रैबिट का तो हमने देखा था कि ये क्या करती है, जितने भी साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड रहता है, जितने भी मैनेजमेंट जो रिलेटेड रहता है वो रैबिट देखती है। अब दूसरी आती है DICGC। Ma'am अब DICGC RBI की सब्सिडरी रहेगी, अब ये क्या काम करती है? तो बच्चों ये क्या करती है, यह जमाओं के बीमा प्रदान करने और क्रेडिट सुविधाओं की गारंटी देने के उद्देश्य से स्थापित किया गया है। सिंपल है, आप बैंक में पैसे जमा करवाते हो तो बच्चों क्या रहता है सबसे पहले कि हमारा एक जो सिक्योरिटी पॉइंट से हम बैंक के पास क्या जाते हैं, हमारा पैसा जमा करवाते हैं। तो उसी पर क्या किया जाता है कि इन्हीं जमाओं को बीमा प्रदान करना, उन्हीं को इंश्योरेंस, मतलब सभी जितने भी बैंक हैं ऑलमोस्ट उनके जो बैंक RBI में जमा करवाते हैं तो उनको इंश्योरेंस कौन प्रदान करता है, DICGC। इतना क्लियर होगा। उसके बाद ये क्रेडिट सुविधाओं की जो जितनी भी गारंटी है उनके उद्देश्य से ये क्या की गई थी, स्थापित की गई थी। ओके, अब हम इंग्लिश में देख लेते हैं क्या रहा। DICGC की बात करें, ये रहा deposit insurance credit guarantee corporation, ये इसकी एब्रीविएशन रही। उसके बाद इंग्लिश वाले बच्चे देखिएगा, it is establish for the purpose of providing insurance of deposits and guaranteeing of credit facilities. I hope यहाँ तक बच्चों का क्लियर होगा। अब यहाँ से थोड़ा सा क्या देखते हैं, स्टैटिक पोर्शन कवर कर लेते हैं। इसके अगर चेयरपर्सन की बात करें तो BP कानूनगो रहे। हेडक्वार्टर की बात करें मुंबई में रहा। फाउंडेड की बात करें 1961 में क्या ये फाउंड की गई थी। उसके बाद देख लेते हैं हम आज का क्वेश्चन की आज का क्वेश्चन क्या रहेगा। वही हम 2 दिन से जो पढ़ रहे हैं, RBI की 4 सब्सिडरी हैं, उसमें से हमारी रैबिट की अगर बात करें एक हो गई है, आज हमने दूसरी क्लियर कर ली है DICGC। अब आज बात करते हैं तीसरी फुली ऑन सब्सिडरी की, what is BRBNMPL। यहाँ से इतना तो क्लियर हो गया होगा बच्चों की ये क्या है, RBI की एक सब्सिडरी है फुली ऑन। अब आपको बताना है कि ये है क्या, इसको डिटेल में देखिएगा, एब्रीविएशन देखिएगा, हेडक्वार्टर, चेयरपर्सन कौन है, ये क्या काम करती है, क्यों एस्टेब्लिश की गई है। ओके, अब हम देख लेते हैं हमारे आज का first and foremost important question MCQs based. देखिए अब बच्चों क्या रहा, the government of India, अगर बात करें भारत सरकार की, हैज अप्रूव्ड, उसने क्या किया है, अप्रूव किया है the special liquidity scheme. एक स्पेशल लिक्विडिटी स्कीम रही, किन के लिए रही, NBFC। अगर बात करें NBFC की, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी, और दूसरी रही हाउसिंग फाइनेंस कंपनी। तो NBFC और दूसरी बात की गई है HFC, इन दोनों को क्या है कि लिक्विडिटी प्रोवाइड करने के लिए, फाइनेंस लिक्विडिटी प्रोवाइड करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक अमाउंट की क्या है मंजूरी दी है इन्हें प्रदान करने की। अब आपको बताना है कितना अमाउंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इनको अलोकेट किया है। ओके, अब हम ऑप्शन की बात कर लेते हैं। अगर ऑप्शन की बात करें, वही हमारे क्वेश्चन, हमारा जो क्लास का रूल रहता है बच्चों कि क्वेश्चन का आंसर 2 मिनट के लिए आप साइड में रख दीजिए, लेकिन जो अदर के 4 ऑप्शन रह जाते हैं ना, आपको उनको साइड में नहीं रखना है, क्योंकि वो क्या रहते हैं current affairs से रिलेटेड रहते हैं, वहां से आपके 4 क्वेश्चन कवर होते हैं, तो आपको देखना है। अब अगर हम यहीं से क्वेश्चन के आंसर की बात करें तो जो आपका अगर आंसर की बात करें ऑप्शन ई बनता है आपका आंसर ₹30,000 करोड़। क्या किया गया है अभी NBFC और HFC को अलोकेट किया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भारत सरकार द्वारा। ओके, अब हम देख लेते हैं हमारे अदर ऑप्शन। सबसे पहले तो मैंने वर्ल्ड बैंक की बात कर लेती हूँ और दूसरा रख लेती हूँ ADB। यहाँ से हम बिना जो current affairs में देखा ना वहाँ से कुछ डाउट क्लियर करते हैं। वर्ल्ड बैंक की अगर बात करें तो इसने क्या है 1 बिलियन अमाउंट दिया है और दूसरा दिया है 1.05 बिलियन। ओके, और तीसरा दिया था इस, ये दो यहाँ से फिलहाल याद रखिए। ADB से अगर बात करें तो 2.2 बिलियन, इतनी चीज़ याद रखिएगा। अब मैम अमाउंट तो ये हो गए, अब ये अमाउंट किसे किसे दिए गए देखिएगा।
1 बिलियन और 2.2 बिलियन ये तो दिया है इंडिया को। वर्ल्ड बैंक ने कितना दिया आपका 1.1 बिलियन। ADB की बात करें ये 2.2 बिलियन, ओके। और 1.05 है ये वर्ल्ड बैंक ने किसे दिया है, बांग्लादेश को दिया है, ओके। ये तीन अमाउंट तो आपको याद रखने हैं। I hope जो पुराने बच्चे हैं उनको तो याद हो भी गए होंगे, ओके। तो यहाँ से क्लियर हो गया, 1 बिलियन वर्ल्ड बैंक ने इंडिया को दिया, 1.05 बिलियन वर्ल्ड बैंक ने बांग्लादेश को दिया। स्पेलिंग थोड़ी सी मिस्टेक है, लगा लीजिएगा। उसके बाद बात करें वही 2.2 आपका Extra में आ गया, ADB का आ गया। उसके बाद 100 मिलियन की बात करते हैं तो 100 मिलियन एक और मैंने ऑप्शन में भी हमने डिस्कस किया था इससे रिलेटेड और न्यूज़ भी देखी थी। ये किसने किया है, नेटफ्लिक्स ने किया है। नेटफ्लिक्स ऑलमोस्ट बच्चों को शायद इसके बारे में बताने की नीड नहीं है। नेटफ्लिक्स ने क्या किया है, जो क्रू मेंबर रहते हैं, हेल्प मेंबर रहते हैं, लाइक जो छोटे छोटे काम करते हैं नेटफ्लिक्स के अंडर, तो उनको फाइनेंशियल हेल्प देने के लिए, because क्या हो रहा है कि अभी कोविड-19 के चलते उनको कहीं ना कहीं हेल्प की ज़रूरत है, तो इसी के लिए नेटफ्लिक्स क्या कर रहा है, 100 मिलियन अमाउंट अलोकेट कर रहा है। 100 million Netflix for its crew and helpers के हेल्प के लिए, ओके, इतना याद रखना है। उसके बाद एक अमाउंट यहाँ से अभी इंपॉर्टेंट बनता है कि 38,900 करोड़, अभी तक बच्चों को याद नहीं होगा, धीरे धीरे याद करेंगे हो जाएगा। 38,900 करोड़ की बात करें तो ये डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल है जो किया क्या की थी हमारे राजनाथ सिंह जो हमारे मिनिस्टर है, डिफेंस मिनिस्टर, इन्होंने इनकी अध्यक्षता में डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल, इनकी अध्यक्षता किसने की थी, राजनाथ सिंह सर ने, और इनकी अध्यक्षता में 38,900 करोड़ जो है वो आपकी क्या इंडियन एयर फोर्स को अलोकेट किया गया है। अब ये क्यों दिया गया है, क्योंकि अभी इंडियन एयर फोर्स क्या है, कुछ एक एरोप्लेन्स है, कुछ प्लेन ऐसे हैं, जेट ऐसे हैं जिनको वो क्या कर रही है, अधिग्रहण कर रही है और उनके काम के लिए ये अमाउंट अलोकेट किया गया है, ओके, इतना ध्यान रखना। अब देख लेते हैं बच्चों नेक्स्ट देखिए क्या रहा आपका। Who is the chairman of National Highway Authority of India? बात करें NHAI की, आपको बताना है National Highway Authority of India के अध्यक्ष कौन है। अब ये यहाँ से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों बनता है दोस्तों, तो याद रखिएगा अभी क्या है, जो चेयरमैन थे ना पहले भी यही थे, अब रिसेंटली क्या है इनकी जो कार्यकाल था ना उसको क्या कर दिया है, एक्सटेंड कर दिया गया है ACC द्वारा, ठीक है। तो यहाँ से इसीलिए ये इंपॉर्टेंट बन गया। अब NHAI की अगर हम बात करें चेयरमैन की, तो ऑप्शन देखिएगा, ऑप्शंस के साथ भी खेलेंगे और इस क्वेश्चन का आंसर भी देखेंगे। तो जो आपका आंसर रहा वो रहा सुखबीर सिंह संधू। सुखबीर सिंह संधू कौन है, NHAI के क्या है, चेयरपर्सन है। इतनी चीजें याद रखिएगा। अब हम वही हमारे क्लास का रूल अदर ऑप्शन देखते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं ब्रजेंद्र नवनीत की। तो ये क्या है, WTO मतलब वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के इंडिया ऑर्गेनाइजेशन, WTO की इंडिया में जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके रिप्रेजेंटेटिव की बात करें तो वो कौन रहेंगे, ब्रजेंद्र नवनीत रहेंगे। इतनी चीज याद रखनी है। उसके बाद देखिएगा इंदिरा मणि पांडे, ये क्या है, यूनाइटेड नेशन ने क्या किया है, इंडिया की जो परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है फॉर जिनेवा, यूएन यूनाइटेड नेशन की तरफ से जो जिनेवा कंट्री है उसमें जो इंडिया को रिप्रेजेंट करेंगे वो कौन रहे आपके? इंदिरा मणि पांडे। ये अभी रिसेंटली के अपॉइंटमेंट है, याद रखनी है। थर्ड देखिएगा राजीव टोपनो, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बनेगा, ट्रेंडिंग पर्सन रहे हैं अभी। ये क्या है? वर्ल्ड बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर एडवाइजर रहेंगे। मैम ये थोड़ा सा कैसे कि वर्ल्ड बैंक है आपका, ओके, वर्ल्ड बैंक में क्या होते हैं? एग्जीक्यूटिव ऑफिसर्स होते हैं, उनको एडवाइस देने का काम कौन करेगा? एडवाइजर की बात करें तो वो कौन रहे आपके? राजीव टोपनो रहे। ओके, इतनी चीज याद रखिएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं वोल्कन सिंह संधू। वोल्कन सिंह संधू क्या है? ये टर्की से बिलोंग करते हैं और ये क्या है? 75th, यहाँ से ये नंबर भी इंपॉर्टेंट बन गया। इस बार यूएन की जो जनरल असेंबली है वो कौन सी होगी? 75th होगी और उसके प्रेसिडेंट किन्हें नियुक्त किया गया है? वोल्कन सिंह संधू को। ओके, इतनी चीज आपको याद रखनी है। अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट देखिए अब बच्चों क्वेश्चन क्या रहा, who has authored, author का मतलब अभी लेखक की बात हुई या कोई ना कोई बुक रही, the book title overdraft saving the Indian saver. Book से बच्चों एक क्वेश्चन आपका बनता ही बनता है, आपको या तो बुक का नेम गिवन होगा या ऑथर का नेम गिवन होगा, उससे रिलेटेड अगर वो न्यूज़ में रहा है स्पेशली, तो अगर वो किसी मिनिस्टर ने लॉन्च किया है या फिर मिनिस्टर ने क्या है ऑथर्ड किया है। ओके, इतनी अगर चीज़ें रहती है ना आपकी न्यूज़ में तो वो क्या बन जाता है, इंपॉर्टेंट बन जाता है। अब आपको बताना है बुक का नेम क्या रहा, overdraft saving Indian saver. Overdraft saving the Indian saver नामक पुस्तक को किसने लिखा है आपको बताना है। ऑप्शन की बात करें, ऑप्शन वही है जिन्होंने कहीं ना कहीं कोई बुक लिखी है और current affairs में रही है, current affairs से रिलेटेड ही ऑप्शन रखे हैं। तो अब अगर हम इस क्वेश्चन के आंसर की बात करते हैं दोस्तों, तो वो आपका आंसर बनता है उर्जित पटेल। ओके, उर्जित पटेल सर ने अभी क्या है बुक लिखी है। अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट, कुछ देख लेते हैं जो अभी current affairs में रही थी और रिलेटेड जो बनती है आपकी इंपॉर्टेंट भी बनती है। सबसे पहले तो यहीं से देखिएगा, आपको दिख रहे होंगे वेंकैया नायडू सर हैं और इन्होंने क्या किया है अभी future of higher education 9 mega trends ये बुक लॉन्च की है, इन्होंने लिखी है। उसके बाद आपको ये क्रिकेट से रिलेटेड एक दिख रही होगी, cricket world cup the Indian challenge, ये किसने लिखी है आपकी, ये आशीष रॉय सर ने लिखी है। उसके बाद ये बुक रही good economics for hard time, ये दो ऑथर ने लिखी है मिलकर, उनका नाम क्या रहा, अभिजीत बनर्जी और ईस्टर डफलो। ठीक है, अब यहाँ से क्या रही आपको तीन बुक्स नाम याद रखने हैं। फर्स्ट तो ये कंबाइंडली रही good economics for hard time, ये किसने लिखी है, अभिजीत बी बनर्जी ने और ईस्टर डफलो ने ये, ठीक है। उसके बाद दूसरी बात कर लेते हैं cricket world cup the Indian challenge, इसकी अगर बात करें ये किसने लिखी, आशीष रॉय ने लिखी है। उसके बाद future of higher education 9 mega trends, अगर इसकी बात करें तो ये किसने लिखी है, आपकी वेंकैया नायडू ने लिखी है। ओके, ये वी पताभी राम यहाँ पर नेम हो गया, वेंकैया नायडू वैसे आपको इसमें दिख रहा होगा, ये आपको यहाँ से याद रखनी है। ओके, ये भी इन्होंने लॉन्च की थी। ऑथर अगर बात करें ये है, लॉन्च से आपको याद रखना है वेंकैया नायडू, ऑथर आपके वी पताभी राम रहे। ओके, इतनी चीजें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट देख लेते हैं बच्चों क्वेश्चन क्या रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात कर लेते हैं तो क्या रहा कि which state, राज्य की बात हुई है, गवर्नमेंट हैज अनाउंस किया है बलराम स्कीम। अभी एक और स्कीम आ गई, स्कीम का नाम क्या रहा, बलराम स्कीम। अब आपको ये याद रखनी है। सबसे पहले तो यही बनेगा कि कौन से स्टेट ने ये लॉन्च किया, कौन से स्टेट की रही और क्यों की है, to empower over 7 lakh landless farmer, मतलब वो किसान जो खेती करते हैं मगर खुद की क्या है, उनके पास ज़मीन नहीं है, ठीक है। अब किसान के पास सपोज किए वो किसान खेती कर रहा है लेकिन उसके पास क्या है, वो दूसरों की मतलब ज़मीन पर करता है खेती, खुद की ज़मीन नहीं होती, तो उन्हीं की हेल्प के लिए क्या किया गया है, अभी अनाउंस किया है गवर्नमेंट ने बलराम स्कीम। अब ये कौन से राज्य की रही, ऑप्शन में देखिए अब बच्चों क्या रहा, 7 लाख से अधिक भूमिहीन किसानों को सशक्त बनाने के लिए किस राज्य सरकार ने बलराम योजना की घोषणा की है। ओके, अगर हम इस क्वेश्चन के बच्चों आंसर की बात करते हैं तो देखिएगा आपका आंसर क्या रहा, ओडिशा। ओडिशा इस क्वेश्चन का आंसर रहा। अब ओडिशा के बाद हम बात कर लेते हैं अदर कुछ जो स्टेट हमने ऑप्शन में देखे उनसे रिलेटेड कुछ हम स्कीम देख लेते हैं जो अभी रिसेंटली क्या रही आपकी न्यूज़ में रही है। सबसे पहले बात करते हैं उत्तराखंड। उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में अभी हमने पढ़ा था एक कवक, कवक मतलब काई, लिकन पार्क बना है। कहाँ बना है आपका, उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में। इतनी चीज याद रखनी है। उसके बाद बात करें तो एक न्यूज में अभी रहे थे कि जो उत्तराखंड क्रिकेट टीम है ना दोस्तों, उनके जो वासिम जफर हैं वो भी क्रिकेटर हैं, फॉर्मर क्रिकेटर, उनको क्या बनाया गया है, कैप्टन बनाया गया है। इतनी चीज याद रखनी है। उत्तर प्रदेश की बात करें तो यहाँ से जो स्कीम इंपॉर्टेंट बनती है वो बनती है युवा योजना, बाल श्रमिक योजना, अप्रेंटिसशिप योजना, कौशल सतरंग योजना। ये किसकी रही आपकी, उत्तर प्रदेश की रही। उसके बाद बात करते हैं ओडिशा की, तो सबूजा ओडिशा, ये यहाँ से याद रखनी है आपको। ये सबूजा ओडिशा हो गई, दूसरी आपकी क्या हो गई थी, बलराम हो गई। ओके, ये आपकी दो हो गई यहाँ से। उसके बाद बात करते हैं हिमाचल प्रदेश की, तो ये क्या रही, पंचवटी योजना। ओके, हरियाणा की बात करें तो one nation one ration card, ये क्या किसकी रही आपकी, हरियाणा की स्कीम रही। ओके, बाकी सम्मान निधि से रिलेटेड भी एक न्यूज़ थी, वो भी आपको याद कर सकते हो। उसके बाद अब मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चों क्या रहा, 2020 डायना पुरस्कार, डायना प्रिंसेस के नेम से जो पुरस्कार था, प्राप्त करने वालों में से किसे चुना गया है जो मानवतावादी प्रयासों के लिए यंगस्टर को प्रिंसेस डायना वेल्स की जो राजकुमारी थी की जयंती पर दिया गया सम्मान है। अब क्या है, अभी हमारी एक इंडियन गर्ल रही है, 13 ईयर की मोस्टली वो गर्ल हैं, जो क्या है दिल्ली बेस्ड एक ब्रिटिश स्कूल से हैं, उनको ये प्राइज़ मिलेगा।
और उसका नाम क्या है प्राइज का? 2020 डायना पुरस्कार। ओके, ये उस पुरस्कार का नाम रहा। आपको बताना है वो किसे मिलेगा। ऑप्शन से आंसर की बात करें तो ऑप्शन से आंसर आपने शायद आपको मिल गया होगा, फ्रेया ठकराल उनका क्या रहा आंसर रहा, लेकिन हमें क्या है ऑप्शंस भी देखने हैं। तो फ्रेया ठकराल तो आपको याद रह जाएगा, 2020 डायना पुरस्कार किसे मिल रहा है? फ्रेया ठकराल को, 13 ईयर एक लड़की है, 13 साल की उन्हें। अब देख लेते हैं अदर ऑप्शन, रंजीत कुमार। रंजीत कुमार की बात करें तो उन्हें नासा का, ये नासा है आपका, डिस्टिंग्विश्ड प्राइज मिला है नासा का, किसे? रंजीत कुमार को। उसके बाद कृतिका पांडे की बात करें, ये हमने न्यूज़ में भी देखा था, इंपॉर्टेंट भी बनता है क्योंकि ये सेकंड रही हैं, इंडियन रही हैं जिन्हें क्या इंटरनेशनल अवार्ड मिलेगा। कौन सा? कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरी प्राइज। ये किसके लिए मिलेगा शॉर्ट स्टोरी प्राइज? इनकी क्या रही थी बताई होगी मैंने, the great Indian tea and snakes. इनकी क्या थी? एक शॉर्ट स्टोरी थी। कौन सी थी? The great Indian tea and snakes, ये इनकी स्टोरी थी जिसके लिए इन्हें क्या मिल रहा है? कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरी प्राइज मिल रहा है। उसके बाद बात कर लेते हैं रतन लाल की, तो इनको क्या मिलेगा बच्चों? वर्ल्ड फूड प्राइज 2020 से ये क्या किए गए हैं? सम्मानित किए गए हैं। उसके बाद बात करते हैं अमर्त्य सेन की, तो इनको क्या मिला? 2020 का पीस प्राइज मिला है और ये किसने दिया है? German book trade. मतलब सिंपल सा रहा, जर्मन बुक ट्रेड का 2020 का पीस प्राइज किसे मिला है? अमर्त्य सेन को मिला है। इतनी चीजें आपको याद रखनी है। अब हम देख लेते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चों क्या रहा, किस कंपनी के साथ एनएलसी इंडिया ने सोलर और थर्मल पावर एसेट्स विकसित करने के लिए एक संयुक्त venture company, joint venture company अगर रही, के गठन के लिए एक संयुक्त उद्यम समझौते का समझौता किया है। अगर हम इस क्वेश्चन को थोड़ा सा देखें, मतलब शॉर्ट में समझें, तो क्या है कि एक कंपनी है जिसने क्या किया है, एनएलसी इंडिया के साथ एक जॉइंट वेंचर कंपनी बनाने पर समझौता किया है। क्यों किया है? सोलर और थर्मल पावर एसेट्स को विकसित करने के लिए। ओके, ये तो रहा क्वेश्चन। अब हम बात करें अगर आंसर की, तो इनमें से एक कंपनी रही, अदर कंपनीज भी हम देखेंगे कि इनका क्या कुछ रहा। तो सबसे पहले तो इसके आंसर की बात करें तो वो कौन सी रही आपकी कॉयल इंडिया। ओके, इतनी चीज़ आपको याद रखनी है। अब हम थोड़ा देख लेते हैं जो हमने ऑप्शन में अदर कंपनी देखी। एयरटेल की बात करें तो एयरटेल से आपको याद होगा Airtel payment bank. Okay, Airtel payment bank. अब उसका क्या है, एयरटेल पेमेंट बैंक पहला ऐसा बैंक रहा जिसने क्या है, आधार एनेबल्ड पेमेंट सिस्टम अभी रिसेंटली क्या किया है, लॉन्च किया है। इतनी चीजें याद रखनी है। उसके बाद बात कर लेते हैं एनटीपीसी की, तो यहाँ से इसकी फुल फॉर्म याद रखिएगा, नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन। उसके बाद बात करते हैं केजीएमयू की। केजीएमयू की बात करें तो ये एक यूनिवर्सिटी रही है दोस्तों, बहुत ही एक गजब की सी चीज़ कहें तो ये लेकर आए हैं, एक ऐसा टूल लेकर आए हैं कि अगर हम टूल की बात करें तो क्या वो जो पहली रहेगी जिसमें क्या होगा, प्लाज्मा थेरेपी रहेगी। अब प्लाज्मा थेरेपी की फर्स्ट प्लाज्मा थेरेपी की हमने बात की थी, जो कहाँ पर किया गया है आपका, लखनऊ में लॉन्च किया गया है। अब ठीक है, फर्स्ट प्लाज्मा थेरेपी लखनऊ में रही। अब केजीएमयू में कौन सी यूनिवर्सिटी है, King George Medical University. Okay, इतनी चीज़ याद रखनी है। उसके बाद बात करते हैं SPMCIL की, तो ये क्या रहा, Security printing and minting corporation of India limited. मतलब प्रिंटिंग एंड मिंटिंग से आप समझते होंगे कि जो पैसा हमारे जो रुपए है उसे छापने का, और मिंटिंग का मतलब क्या होता है कि पैसों की जो रुपए की ढलाई होती है उसको मिंटिंग कहते हैं। वो क्या रही, इंडिया लिमिटेड है SPMCIL। इसके अंडर आपकी दो मशीन आती हैं, चार टोटल क्या है प्रिंटिंग मशीन है। इसमें से देवास और नासिक तो क्या आती है आपकी SPMCIL। Other दो जो दो रह गई ना दोस्तों, टोटल आपकी कितनी, चार हैं प्रिंटिंग मिंटिंग मशीन इंडिया की। दो तो रही देवास और नासिक जो किसके अंडर आती हैं, SPMCIL। कल कमेंट बॉक्स अभी आपको क्या करना है, इसका आंसर करना है कि अदर दो हैं वो कौन सी रही, ओके, वो आपको बताना है। अब हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चों क्या रहा आपका, IIT से रिलेटेड नेक्स्ट क्वेश्चन रहा कि कौन से संस्थान ने, अगर बात करें इंस्टीट्यूट ने शिक्षण सेटअप मोबाइल मास्टर जी विकसित किया है। अगर इंग्लिश वाले बच्चे देखिएगा, which institute develops teaching setup mobile master ji. अभी क्या है, मोबाइल मास्टर जी के नेम से एक टीचिंग सेटअप किया गया है। टीचिंग मतलब पोर्टल रहा ये मोबाइल मास्टर जी। आपको बताना है ये कौन से इंस्टीट्यूट ने क्या किया है, लॉन्च किया है। अगर हम इस क्वेश्चन के आंसर की बात करें तो वो किया है IIT Kanpur ने। ओके, IIT Kanpur से आपको बच्चों ध्यान में रखना है, इन्होंने क्या किया है, मोबाइल मास्टर जी नेम से एक पोर्टल लॉन्च किया है। अब हम देख लेते हैं अदर जो IIT रहे दोस्तों, IIT Gandhinagar, सबसे पहले इसकी बात करते हैं। तो इन्होंने क्या किया है, एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी बेस्ड एक क्या किया है, ई लर्निंग जो टूल है वो किया है, जो क्या करेगा दोस्तों, अभी रिसेंट की दो तीन दिन पहले की न्यूज़ है, वो क्या करेगा कि हमारे जो चेस्ट है उसका एक्सरे करेगा और उससे क्या है कोविड-19 का पता लगाएगा। ओके, तो सिंपल सा रहा कि चेस्ट एक्सरे के थ्रू कोविड-19 का पता लगाने वाला टूल है वो किसने विकसित किया है, तो वो किसने किया है, IIT Gandhinagar ने। ओके, थोड़ा सा इसमें देख लेते हैं, developed an artificial intelligence based deep learning tool for detection of COVID-19 from chest x-ray image. Okay, इतनी चीजें याद रखनी है। अब बात कर लेते हैं IIT Bombay की। इसने क्या किया है, अभी डेवलप किया है इंडियन रिसीवर चिप ध्रुवा। मतलब सिंपल सा रहेगा, ध्रुवा जो आपकी रही ऐप रही, आपकी चिप रही, रिसीवर चिप रही, वो किसने लॉन्च की है, IIT Bombay ने। अब उसके बाद बात करते हैं IIT मंडी की, तो इसने क्या है, हाई स्पीड एक मैग्नेटिक रैम क्या की है, लॉन्च की है, विकसित की है। उसके बाद बात करते हैं IIT रोपड़ की, तो इसने डेवलप किया है वार्ड वोट। अब वार्ड बोट इसका थोड़ा सा बता देती हूँ, ये क्या रहेगा दोस्तों, वार्ड बोट की अगर हम बात करते हैं तो ये क्या है, एक रोबोट है। वोट से ही समझ गए होंगे सबसे पहले तो बच्चे कि रोबोट रहेगा जो क्या करेगा, कोविड-19 के कहीं ना कहीं क्या करते हैं कि डॉक्टर्स वगैरह हो गए वो, और जो मतलब उनकी हेल्प करते हैं, कहीं ना कहीं हेल्पर्स होते हैं वहाँ पर, वो कॉन्टैक्ट में ना आए, उसी को ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टैक्ट लेस करने के लिए क्या है, अभी एक वार्ड वोट बनाया है IIT रोपड़ ने, जो क्या करेगा, उनको खाने पीने का सामान, उनकी मेडिसिन जो कोविड-19 के पेशेंट्स हैं उन तक पहुँचाएगा। ओके, तो वार्ड वोट उसका नेम रखा गया और वो किसने किया है, IIT रोपड़ ने। इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है। अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट देखिए बच्चों क्या रहा, किस बैंक ने 1000 शहरों में जिप ड्राइव नामक पहल के माध्यम से मौजूदा ग्राहकों को तत्काल कार ऋण की पेशकश की है? मतलब इंग्लिश वाले बच्चे देखिएगा, which bank offers instant car loan to existing customer through an initiative called Zip Drive in 1000 cities. यहाँ से एक आपका इनिशिएटिव आ गया जिसका नाम क्या रखा गया है, जिप ड्राइव। आपको बताना है ये इनिशिएटिव कौन से बैंक ने लिया है। ओके, अब अगर हम इस क्वेश्चन के आंसर की बात करते हैं दोस्तों, तो आपका जो आंसर रहा वो आपका रहा HDFC। HDFC bank ने क्या किया है, अभी जिप ड्राइव नेम से एक लॉन्च की है स्कीम, जिसके थ्रू क्या है वो जितने भी उनके कार से संबंधित जो है लोन प्रोवाइड करेगी, इंस्टेंट लोन प्रोवाइड करेगी अपने एग्जिस्टिंग कस्टमर को। ओके, अब हम दूसरे नेक्स्ट कुछ जो हमने बैंक देखे उनका देख लेते हैं। सबसे पहले तो HDFC है, इसका देख लेते हैं हेडक्वार्टर। अगर इसके हेडक्वार्टर की बात करते हैं तो वो क्या रहा, मुंबई में रहा। और अगर इसके CEO की बात करते हैं तो वो अतुल कुमार रहे। ओके, इतनी चीज़ आपको याद रखनी, सॉरी आदित्यपुरी रहे, HDFC के आदित्यपुरी हैं। CEO कौन है, HDFC के आदित्यपुरी हैं। अतुल कुमार जो गोयल हैं वो आपके UCO bank के हैं। ओके, इतनी चीज़ याद रखनी है। अब थोड़ा सा डिटेल में देख लेते हैं। SBI की बात करें हेडक्वार्टर मुंबई रहा, चेयरपर्सन रजनीश कुमार रहे। येस बैंक की बात करें हेडक्वार्टर मुंबई, CEO की बात करें प्रशांत कुमार। HDFC की बात करें वही देख लिया है मुंबई और आदित्यपुरी। UCO bank की कोलकाता हेडक्वार्टर रहा, CEO Atul Kumar Goyal रहे। ICICI की बात करें मुंबई हेडक्वार्टर, संदीप बख्शी क्या रहे, इसके चेयरपर्सन है। अब थोड़ा सा ICICI bank आया तो इसके साथ फोन पे और स्विगी ने भी क्या किया है, समझौता किया है। दो चीज़ें ये रही, स्विगी ने अलग से किया है स्विगी मनी के लिए, फोन पे ने भी ICICI के साथ समझौता किया। इतनी चीज़ें आपको यहाँ से याद रखनी है। अब देख लेते हैं बच्चों नेक्स्ट आपका क्या रहा। सो वो थे हमारे जो current affairs से रिलेटेड कहीं ना कहीं क्वेश्चन थे। हमने current affairs से रिलेटेड बहुत से ऑलमोस्ट 8 क्वेश्चन थे, हर एक 5 क्वेश्चन को हमने उनके साथ ऑप्शन भी डिस्कस किए। तो टोटल आपकी अगर माने तो 40 प्लस क्या है न्यूज़ तो डिस्कस हो चुकी हैं। ओके, अब हम देख लेते हैं हमारी यहाँ से जो न्यू current affairs है। सबसे पहले तो इन पर्सन को आप देख रहे होंगे, इनका नाम क्या है, इंजेती श्रीनिवास। इनका नेम क्या रहा, इंजेती श्रीनिवास। अब ऑफ कोर्स कोई पर्सन है तो इनका क्या किया गया है, अपॉइंटमेंट किया गया है एज एन चेयरमैन किसके, IFSCA के। इनको चेयरमैन बनाया गया है IFSCA। अब मैम IFSCA ये क्या है, इनके अगर बात करें तो ये क्या है, international financial service centre authority है, जिनके अभी क्या है चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं और वो कौन रहे, इंजेती श्रीनिवास। ओके, आपको इतनी चीज़ें यहाँ से याद रखनी है। और जो आपका international financial service centre authority रहा, इसका अगर बात करें हेडक्वार्टर की तो वो कहाँ रहे, गांधीनगर गुजरात। अब गांधीनगर गुजरात से आपको एक चीज़ याद आनी चाहिए, ये कॉन्स्टिट्यूएंसी है किनकी, अमित शाह सर की। अब अमित शाह सर की बात करें तो ये क्या रहे, आपके होम मिनिस्टर रहे। इतनी चीज़ें आपको यहाँ से याद रखनी है। ओके, अब हम देख लेते हैं हमारे नेक्स्ट देखिए आप बच्चों क्या रही आपकी current affair.
मारुति सुजुकी के चेयरमैन, सबसे पहले तो मारुति सुजुकी वर्ड आया है, मारुति सुजुकी बेस्ड क्या है, इसका अगर हेडक्वार्टर की बात करें तो वो मुंबई में है, इतनी चीज़ें आप याद रखना, ठीक है। अब न्यू दिल्ली में है, सॉरी मारुति सुजुकी का जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है। अब यहाँ से देखिए क्या रहा कि the chairman of Maruti Suzuki, ये जो आप पिक्चर में देख रहे हैं ये चेयरमैन है मारुति सुजुकी के। इन्होंने क्या किया है, अभी RC Bhargava इनका नेम है, ऑथर एक बुक लिखी है जिसका नाम रहा गेटिंग कॉम्पिटिटिव अ प्रैक्टिशनर। अब बात करें गाइड फॉर इंडिया, इन्होंने क्या किया है, अपने जब ये बुक लॉन्च कर रहे थे तो इन्होंने कहा था कि RC Bhargava है कि अपने एक्सपीरियंस पर इन्होंने इतने साल जब इन्होंने एक कैपिटल मार्केट में लगाया है, इस मार्केटिंग में मतलब काम किया है, तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने बताया कि खुद की जो लर्निंग है इन्होंने सीखा है वो इस बुक में रहेगी। हमारे RBI के गवर्नर के थ्रू भी इनमें बात की गई है। बहुत अच्छी बुक है, अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़िएगा ज़रूर दोस्तों, अगर मार्केटिंग की फुल नॉलेज रहेगी इससे। तो RC Bhargava जो आपके रहे मारुति सुजुकी के चेयरमैन, इन्होंने क्या किया है, getting competitive a practitioner guide for India पुस्तक लिखी है। ओके, सिंपल सा रहा, एक बुक और आ गई आपकी getting competitive a practitioner guide for India. ये पुस्तक किसने लिखी है, RC Bhargava ने लिखी है। RC Bhargava कौन है, मारुति सुजुकी के चेयरमैन है। मारुति सुजुकी के हेडक्वार्टर की बात करें वो कहाँ रहा, न्यू दिल्ली में रहा। उसके बाद MD CEO की बात करें तो वो कौन है, केनिची योकवा। केनिची योकवा क्या होना है, मारुति सुजुकी के आपके MD CEO हैं। ओके, इतनी चीजें आपको यहाँ से याद रखनी है। नेक्स्ट देखिए अब बच्चों क्या रही, नेक्स्ट आपको ये दिख रहा होगा ड्रोन। लाइक सबसे पहले तो थोड़ा सा जिन बच्चों को नहीं पता है ड्रोन का, तो अगर आपने मूवी आजकल मैरिज में जाते होंगे आप, मैरिज में क्या करते हो जब आप बैठे होते हो आपके ऊपर से क्या है एक लाइक हेलीकॉप्टर समथिंग, हेलीकॉप्टर ही कहते हैं वैसे विलेजेस अगर बात करें विलेजेस वगैरह में तो वो हम देखते हैं कि लाइक एक हेलीकॉप्टर जैसा कुछ हमारे ऊपर से मूव करता है, वो क्या करता है, कैप्चर करता है, पिक्चर्स वगैरह लेता है, वीडियो बनाता है। तो वैसे ही क्या है, वही उसे ही ड्रोन कहते हैं। अभी क्या है हमारे जो क्या है फर्स्ट एक ड्रोन रहा जो बनाया गया है। तो थोड़ा सा अगर हम डिटेल में बात करें तो भारत की पहल no permission no take off NPNT की बात करें, इसका नेम रखा गया है no permission no take off A200 remotely piloted aircraft system. Okay, ये आपको याद रखना है, रिमोटली पायलटेड एयरक्राफ्ट सिस्टम पर कंप्लेंट ड्रोन की उड़ान को क्विटिस इनोवेशन लैब्स और एस्टोरिया एयर स्पेस द्वारा सफलतापूर्वक किया गया। बहुत उलझा सा क्वेश्चन हो गया, सिंपल बता देती हूँ। अभी क्या किया है भारत सरकार ने NPNT, अब सबसे पहले नाम लिया NPNT, इसके नाम को क्लियर कर देती हूँ ये क्यों रखा गया है। एक जैसे आप कोई ऐप यूज़ करते होंगे, लाइक आप मान लो स्विगी वगैरह का लगा लेते हैं, जोमेटो वगैरह, आपने कुछ ऑर्डर किया, आप पर एक कोड आता होगा, सिंपली कोड आता है ना, जब तक आप वो कोड आगे फिल नहीं करते आप आगे मूव नहीं कर सकते, वो आपके लिए काम नहीं करेगा। वैसे ही क्या है ये जो ड्रोन रहेगा ना दोस्तों, जब तक इसमें क्या है कोड नहीं भरा जाएगा ये टेक ऑफ नहीं करेगा।
तो इसका नाम क्यों है no permission no take off, NPNT। जब तक इसमें वो कोड फिल नहीं होगा, एक यूनिक जो आइडेंटिटी रहेगी UTI की बात करें, जब तक वो इसमें फिल नहीं होगी ये टेक ऑफ नहीं करेगा। इतनी चीज़ याद हो गई NPNT क्यों है। उसके बाद है कि ये किसने लॉन्च किया है, तो ये लॉन्च ही किया है क्विडिसिक एक इनोवेशन लैब रही और एस्ट्रिया एरोस्पेस, इन दोनों ने इसे क्या है मिलकर कंबाइनली इसका क्या किया था, परीक्षण किया था। कौन सी रही, Quidsic innovation labs and Astria aerospace. यहाँ से दो नेम क्लियर हो गए। अब उसके बाद बात कर लेते हैं इसकी, तो ये क्यों बनाया गया दोस्तों, ये पुलिस की हेल्प के लिए बनाया गया है। पुलिसकर्मी जितने भी रहेंगे, जहां भी भीड़ होगी ना दोस्तों, स्पेशली भीड़ वाले एरिया में, तो ये क्या करेगा, उसको डिटेक्ट करेगा और पुलिस की जो होगी कि हेल्प होगी। डेली इसमें एक OTP new एक मतलब वर्ड आएगा, UTI अगर यूनिक आइडेंटिटी की बात करें वो इसमें फिल होगा, तभी ये क्या होगा, टेक ऑफ होगा। इतनी सी चीज़ आपको याद करनी है। और ये किसके अंडर, सिविल, जो ये हमने बताया जो आपका रहा क्विडिक इनोवेशन लैब और एस्ट्रिया एरोस्पेस, ये आपकी सिविल जो अथॉरिटी है ना, सिविल मिनिस्ट्री है, उसके अंडर आता है। तो सिविल मिनिस्ट्री का भी थोड़ा सा यहाँ से बन जाता है। अगर ministry of state independent charge की बात करें सिविल एविएशन की, तो वो कौन रहे आपके, हरदीप सिंह पुरी रहे। यहाँ से इतना क्लियर होगा। अब हम देख लेते हैं हमारी नेक्स्ट। तो नेक्स्ट देखिए अब बच्चों क्या रही, नेक्स्ट आपकी रही कि इजराइल रक्षा मंत्रालय ने एक नए टीक 16 जासूस, अगर बात करें वैसे ऑफेक रहता है, ऑफेक रहेगा ये आपका, ऑफेक 16 स्पाई सैटेलाइट, एक सैटेलाइट लॉन्च की है इजराइल ने। अब ये न्यूज़ में क्यों रही, इजराइल ने इससे पहले, अभी क्या है 2020 ना दोस्तों, इससे पहले क्या थी 2016 में, मतलब अभी कितना टाइम हो गया, 4-5 साल पहले, तब एक सैटेलाइट लॉन्च की थी जिसका नेम क्या रहा था, क्यूफेक। अगर इसकी बात करें क्यूफेक सेम रहा था, बस यहाँ पर 11 था, वो किया था। उसके बाद अब खुद की एक सैटेलाइट लॉन्च कर रही की है सैटेलाइट, और वो क्या रही है सफलतापूर्वक, मतलब उसकी मतलब अभी करने की भी सफल रहेगी, उसका किया है। अब वो सैटेलाइट वर्क क्या करेगी, जो हमारी अर्थ है ना दोस्तों उसके राउंड करेगी, और जो आपका इजराइल रहा उस पर जितने भी इनोवेशन सिस्टम, उनकी जो सैटेलाइट्स हैं उन पर क्या रखेगी, निगरानी रखेगी, उसी के लिए किया गया है। तो इजराइल से इसके लिए ये न्यूज़ इसीलिए इंपॉर्टेंट में जाती है, बहुत टाइम बाद ये इजराइल ऐसा कर रहा है, और इसका नेम आपको याद रखना है क्यूफेक 16। अब यहाँ से थोड़ा सा अगर हम डिटेल में देखें दोस्तों, तो मध्य इजराइल में पामचिम एयरवेज के एक लॉन्च पैड से स्थानीय रूप से विकसित शेव रॉकेट का उपयोग करके। अब ये क्या है मैम, अब यूं ही तो किसी ने क्या है ये छोड़, मतलब ये जो आपकी रहती है टी जो क्यूफेक 16 एक रही आपकी सैटेलाइट, अब ये लॉन्च किसी ना किसी के थ्रू से की हो गई, तो वहाँ पर भी ये इंपॉर्टेंट बन जाता है कि ये किससे की गई है, शावित रॉकेट रॉकेट इसकी हेल्प से की गई है और कहाँ से की गई है, पालमचिम एयरबेस से। ओके, यहाँ से ये दो नेम याद रखने हैं। अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट आपका रहा, तो ये आपका डिटेल में दिया हुआ है सितंबर 2016 में जो क्यूफेक्स 11 था ये इससे पहले था। अब हम कैपिटल की यहाँ से इसराइल के थोड़े से स्टैटिक पोर्शन देख लेते हैं। तो देखिएगा स्टैटिक पोर्शन से क्या इंपॉर्टेंट रहा। इसराइल की बात करें तो जेरूसलम रही कैपिटल और शेकल, मतलब इजराइल जेरूसलम शेकल, यहाँ से इतनी चीज़ें याद रखनी है। कैपिटल जेरूसलम, करेंसी शेकल रही। प्रेसिडेंट की बात करें रुवेना रेवलिन रहे। प्राइम मिनिस्टर की बात करें, प्राइम मिनिस्टर मोस्ट इंपॉर्टेंट बनते हैं बेंजामिन नेतन्याहू, क्योंकि अभी इनसे क्या थी आपके प्राइम मिनिस्टर थोड़े टाइम पहले 6-7 मंथ पहले की बात है, क्या थी इन्होंने मीटिंग की थी हमारे इंडिया के प्राइम मिनिस्टर ने, बेंजामिन नेतन्याहू इजराइल के प्राइम मिनिस्टर है। यहाँ से इतनी चीज़ें आपको क्या है याद रखनी है। अब हम देख लेते हैं बच्चों नेक्स्ट, तो आपकी नेक्स्ट क्या रही, बैंक से रिलेटेड रही Yes Bank. Yes Bank launch कर रहा है loan in seconds for instant loan. सबसे बढ़िया स्कीम अभी इन्होंने निकाली है लोन इन सेकंड। क्या होगा कि आप ऑनलाइन लोन ले सकते हो, जो आपकी नीड रहती है उस पर आपसे कोई कागज़ कार्रवाई आपके मतलब नहीं की जाएगी, कोई भी सबूत नहीं मांगा जाएगा, कोई भी आपसे कागज़ नहीं मांगा जाएगा। सिंपल आप क्या है उसे अपने बैंक के साथ कॉन्टैक्ट करो और आप क्या कर लोगे, लोन ले लोगे। अपनी डेली जितनी भी रिक्वायरमेंट्स है कस्टमर को प्रोवाइड करने के लिए लॉन्च किया है। येस बैंक ने तत्काल ऋण संवंतरण के लिए लोन इन सेकंड शुरू किया। ओके, इतनी चीज़ याद रखनी है। अब येस बैंक आया, येस बैंक से कुछ चीज़ें याद रखिएगा। येस बैंक का हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में रहा। येस बैंक के MD CEO की बात करें प्रशांत कुमार रहे। येस बैंक की टैगलाइन की बात करें तो एक्सपीरियंस are expertise इसकी टैगलाइन रही। अब महाराष्ट्र की बात करते हैं तो CM Uddhav Thackeray रहे। आपका खेलो इंडिया यूथ गेम हुआ था, ठीक है, 2020 अगर बात करें उसमें 2019, उसमें महाराष्ट्र ने क्या किया था, टॉप किया था, कितने 256 मेडल से किया था। हरियाणा आपका सेकंड रहा था 200 मेडल से। आपको इतनी चीजें यहाँ से याद रखनी है। अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट। सो नेक्स्ट आपकी देखिए बच्चों क्या रही, एक पर्सन दिए हुए हैं। अब ये पर्सन कौन थे, ऑस्कर विनर है और इनकी अभी क्या हो गई है, निधन हो गया, ओबिचुरी आपकी रही। तो ऑस्कर से विनर थे तो इसीलिए इंपॉर्टेंट बन जाता है नाम। इनका नाम क्या रहा कि Oscar winning Italian film maker थे, film composer Ennio Morricone, Ennio Morricone इनका नेम रहा और इनकी क्या है रिसेंटली डेथ हो गई है। एनिनो मॉरिकॉन का निधन हुआ। ये क्या थे, ऑस्कर विजेता थे और इटालियन फिल्म संगीतकार थे। इतनी चीज़ें याद रखनी है। और इनका अगर सबसे पहले अगर ऑस्कर की बात करें कब मिला था, Quentin Tarantino the Hateful Eight, इस नेम से इन्होंने एक मतलब क्या था इन पर काम किया था जिसकी वजह से इन्हें 2015 में ऑस्कर मिला था। ओके, सिंपल इनका नाम याद रखना है। और ये क्या रहे, इटालियन एक क्या थे, म्यूजिक कंपोजर थे, फिल्म म्यूजिक कंपोजर। इतनी चीज़ आपको याद रखनी है। अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट देखिए अब बच्चों आपकी क्या रही, All India Radio AIR की बात करें ने संस्कृत सप्ताहिकी नामक एक कार्यक्रम प्रसारित किया है। अगर हम थोड़ा सा इसे देखें बच्चों तो ये क्या रहा आपका कि the All India Radio has broadcast a programme title Sanskrit Saptahiki. Sanskrit Saptahiki आपकी किसकी रही? The all India radio की रही। ये क्या है दोस्तों, याद रखना है, संस्कृत साप्ताहिकी एक क्या है आपकी वो रही आपकी, मतलब जैसे मैगजीन वगैरह होती है ना, ये मैगजीन रही आपकी, जिसका नेम क्या रहा? संस्कृत साप्ताहिकी। अगर हिंदी वाले में थोड़ी सी डिटेल में देखें, यह संस्कृत में पहला समाचार पत्रिका रहेगी। कार्यक्रम है जो सप्ताह के प्रमुख घटनाक्रम सहित संस्कृत की दुनिया से समाचारों का गठन करेगा। सिंपल सा रहा, ये पहला संस्कृत समाचार रहेगा जिसका नाम क्या रहा? संस्कृत साप्ताहिकी। किसने? The all India radio ने ये लॉन्च किया है। और इसमें क्या रहेगा, जो वीकली रहेगी, ये साप्ताहिकी से क्लियर हो रहा होगा, संस्कृत साप्ताहिकी ये क्या रहेगी? वीकली रहेगी आपकी। और अगर यहाँ से अब ऑल इंडिया रेडियो की बात हुई है तो इससे डायरेक्टर जनरल आपको याद रखने हैं ईरा जोशी। ईरा जोशी क्या रहे? ऑल इंडिया रेडियो की क्या रही आपकी डायरेक्टर रही। यहाँ से इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है। तो नेक्स्ट देख लेते हैं बच्चों, नेक्स्ट क्या रही, बहुत ही इनिशिएटिव है जिसका नेम तो बहुत बढ़िया रहा दोस्तों, इंतजार आपका। इंतजार आपका अभी क्या है, एक इनिशिएटिव लिया गया है, कैंप है जो किसने लॉन्च किया है? आपकी मध्य प्रदेश सरकार ने किया है, मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड ने लॉन्च इंतजार आपका कैंप। ये क्यों किया गया है? कहीं ना कहीं जो फॉरेनर्स हैं उन्हें अट्रैक्ट करने के लिए एक कैंप लगाया जाएगा जिसका नाम क्या रहा? इंतजार आपका। अभी थोड़े टाइम पहले एक प्यार का पौधा ये फैब में किया गया था, यहाँ से ये भी इम्पोर्टेंट बनता है, अभी नेम आया तो थोड़ा सा ध्यान आ गया, बता देती हूँ। ये किसने किया था? आपकी बिहार गवर्नमेंट ने किया था। ओके, इतनी चीज़ आपको याद रखनी है। अब इंतज़ार आपका जो कैंप रहा वो किसने किया है? मध्य प्रदेश की टूरिज्म बोर्ड ने किया है। अब मध्य प्रदेश नेम आया तो यहाँ से कुछ एक चीज़ें याद रख लेते हैं। चीफ मिनिस्टर कौन रहे? शिवराज सिंह चौहान रहे। गवर्नर की बात करें तो आनंदीबेन पटेल रहे। ओके, यहाँ से इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है। आनंदीबेन पटेल दोस्तों यहाँ से सिर्फ इतना याद रखिएगा, ये एडिशनल गवर्नर है। ओके, मेन नहीं है ये गवर्नर, अभी एडिशनल गवर्नर है, इनकी अध्यक्षता में ये किया गया है कैंप जो लगेगा आनंदीबेन पटेल। इतनी चीज़ें याद रखनी है। वैसे ये उत्तर प्रदेश की रहती हैं, पर अभी क्या है मध्य प्रदेश के जैसे लखनऊ में उनके गवर्नर का इलाज चल रहा है तो इनको रिप्लेस किया गया है आनंदीबेन पटेल को, तो इसीलिए इतनी चीज़ें देख लेना। अब हम देख लेते हैं आपकी नेक्स्ट। तो नेक्स्ट देखिएगा अभी क्या है दोस्तों कि एक लिस्ट आई है जिसमें आपको ये दो पर्सन दिख रहे होंगे, आपने क्रिकेट में इन्हें बखूबी देखा होगा। तो क्या है कि अभी दक्षिण अफ्रीका के रहे ये पर्सन और इन्हें क्या किया गया है अभी पुरुष, अगर मैन की कैटेगरी में बात करें तो क्रिकेटर ऑफ the year चुना गया है। अब क्या रहे इंग्लिश में देखते हैं, Quinton de Kock adjudged South Africa men's cricketer of the year. South Africa की क्या है अभी एक लिस्ट निकाली गई है, जिसमें क्या किया गया है, डिफरेंट रैंक दी गई है, जिसमें जो आपका रहे क्रिकेटर ऑफ the year की बात करें तो वो कौन रहे, क्विंटन डी कॉक रहे। अगर मैन कैटेगरी में बात करें तो लॉरा वोल्डा डर्ट रही। ये क्या रही आपकी क्रिकेटर में वुमेन ऑफ the year चुनी गई है साउथ अफ्रीका की। इतनी चीज़ें आपको क्या है याद रखनी है। अब ये किस में चुनी गई है, cricket South Africa annual award 2020 हुए थे और ये आपके वर्चुअली हुए थे because current अगर बात करें कोविड-19 के चलते ये आपके वैसे नहीं हुए थे, तो वर्चुअली ये हेल्ड किए गए थे। तो cricket South Africa annual award 2020 की बात करें तो उसमें क्विंटन डी कॉक की बात करें ये मैन ऑफ the year रहे, और लॉरा वॉलवार्ड की बात करें तो ये वुमेन ऑफ the year रही। ओके, इतनी चीज़ याद रखनी है आपको यहाँ से। मेनली ये दो ही नेम इंपॉर्टेंट बनेंगे, बाकी ये पूरी लिस्ट है आपको देखनी है, बार बार देख लीजिएगा। मे बी एग्जामिनर कहीं ज़्यादा बैठा है, बस कहीं लड़ झगड़ कर बैठा और कहीं एग्जाम में सेट कर दे कि यहाँ से, क्योंकि अभी एग्जाम क्या है, एग्जाम बहुत डीपली आ रही है, कहीं से भी पूछ सकते हैं। अगर कहीं ना कहीं वो कंट्री हमसे संबंध रखती है तो यहाँ से क्वेश्चन बनने के मे भी चांस रह सकते हैं। तो मेनली तो आपको जो दो चीज़ें याद रखनी है वो मैन और वुमेन की कैटेगरी याद रखिए, बाकी ये पूरी लिस्ट रही जो उसमें निकाले गए हैं, आप ये देख लीजिएगा। अब हम देख लेते हैं आपकी आज की नई न्यू जो current affairs रही वो आपकी रही। देखिए क्या रही, यूपी सरकार आपको दिख रहे होंगे, योगी आदित्यनाथ, इन्होंने क्या किया है, अभी एक मिशन लॉन्च किया है जिसका नेम रहा मिशन वृक्षारोपण 2020 ड्राइव। अगर बात करें यूपी सरकार ने मिशन वृक्षासन 2020 अभियान शुरू किया। सिंपल मिशन वृक्षारोपण 2020 अभियान किसका रहा, उत्तर प्रदेश सरकार का। ये क्या है, इस अभियान के तहत उत्तर प्रदेश में 5 जुलाई को 25 करोड़ से अधिक पौधे लगाए गए थे। 25 जुलाई लगाए जाएंगे, सॉरी 25 जुलाई को क्या है, इस दिन क्या होगा, 5 जुलाई को लगाए गए, इसमें 25 करोड़ से अधिक, 25 करोड़ से अधिक पौधे लगाए गए आपके 5 जुलाई को यूपी में, और उसका नाम क्या रहा था, मिशन वृक्षारोपण 2020। इतनी चीज़ें याद रखनी है। स्टैटिक क्वेश्चन से सीएम योगी आदित्यनाथ, गवर्नर आनंदीबेन पटेल रहे। ओके, अब हम देख लेते हैं नेक्स्ट। सो ये थी आज की जो जितनी भी हमने current affairs देखी, और इसकी अगर पीडीएफ की बात करें दोस्तों तो पीडीएफ आपको मिल जाएगी। टेलीग्राम में जाइएगा, वहाँ पर सर्च कीजिएगा जीके बाय, अगर सबसे पहले तो आपको क्या है लिंक मिल ही जाएगा, उसके बाद भी ना मिले तो सर्च करें GK by Pardeep sir, आपको मिल जाएगा वहाँ पर। उसमें क्या है आपको ज्वाइन करना है, वहाँ से इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। और नए नए बच्चे जुड़े हैं then subscribe our the channel and have a good day, nice day, bye bye, have a good day, tata.